Hello dear students, welcome to Myacademy. बच्चों क्या हाल चाल हैं? तो बच्चों BIO-BOOSTER कोर्स में हम रोज़ एक इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है उसे डिस्कस करेंगे यहाँ पर। तो बच्चों आज का टॉपिक जो हम डिस्कस कर रहे हैं वो है बोर्स इफेक्ट, जो कि आप रेस्पिरेटरी सिस्टम में पढ़ते हैं। बच्चों बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और बच्चे जनरली इसको रट लेते हैं। आज मैं आपको कंसेप्चुअली सारी बातें बताऊँगा क्या होता है बोर इफेक्ट। तो देखते हैं बच्चों बोर इफेक्ट। तो यदि बच्चों बोर इफेक्ट को मैं डिफाइन करना चाहूँ तो it is the effect of CO2 और एसिडिटी और H plus on dissociation of oxyhaemoglobin. बच्चों क्या होता है, टिश्यू में जब ऑक्सीजन की सप्लाई हो रही है, लंग से हीमोग्लोबिन जो है वो ऑक्सीजन को लेकर के आ रहा है ब्लड के थ्रू आरबीसी के अंदर और टिश्यू तक पहुंचा और टिश्यू में आने के बाद में वो ऑक्सीजन को रिलीज कर रहा है। तो यहाँ पर एक बहुत ही इंटरेस्टिंग बात है कि आखिर क्यों ऑक्सीजन वहाँ से इसने लोड किया और क्यों टिश्यू में आकर के रिलीज करता है। तो टिश्यू में ऑक्सीजन रिलीज होने का जो इंपॉर्टेंट रीज़न है बच्चों वो क्या है, CO2 का हाई पार्शियल प्रेशर होना या ऑक्सीजन का पार्शियल प्रेशर कम होना। तो ऑक्सीजन का पार्शियल प्रेशर कम होता है टिश्यू के अंदर और CO2 का पार्शियल प्रेशर ज़्यादा होता है। तो CO2 का पार्शियल प्रेशर ज़्यादा होना इंड्यूस करता है कुछ ऐसे चेंजेस हीमोग्लोबिन के अंदर जिसकी वजह से ऑक्सीजन जो है वो अनलोड हो जाती है, डिसोसिएट हो जाती है। तो हाई अमाउंट ऑफ CO2 जो है वो क्या कर रहा है, या पार्शियल प्रेशर ऑफ CO2 जो है वो क्या कर रहा है, इंड्यूस कर रहा है ऑक्सीहीमोग्लोबिन के डिसोसिएशन को और ऑक्सीजन के अनलोडिंग को, ताकि ये टिश्यूज को मिल पाए। तो बच्चों इससे ही हम क्या बोलते हैं, इस इफेक्ट को बोर इफेक्ट बोलते हैं। अब बच्चों ये बोर इफेक्ट जो हम देख रहे हैं इसे समझने की कोशिश करते हैं कि एग्जैक्टली क्या हो रहा है। तो बच्चों सबसे पहले लंग्स जो है, यहाँ पर सपोज लंग है, तो लंग्स जो है वहाँ से क्या हो रहा है, हीमोग्लोबिन जो है वो ऑक्सीजन को लेकर के आ रहा है। एक हीमोग्लोबिन जो होता है वो कितने ऑक्सीजन को लेकर के आता है, फोर। कितने ऑक्सीजन को, चार ऑक्सीजन को लेकर के आता है। यदि मैं यहाँ पर आपको एक डायग्राम के थ्रू बताऊं तो हीमोग्लोबिन की स्ट्रक्चर आपको पता है, उसके अंदर दो अल्फा और दो बीटा चेन होती है। यदि हम एच बी ए की बात कर रहे हैं यहाँ पर तो दो अल्फा और दो बीटा चेन होती है। यहाँ पर सब में आयरन होगा एफ ई प्लस टू। ये कुछ मैंने हीमोग्लोबिन बनाया और ये हीमोग्लोबिन क्या करेगा बच्चों, ये हीमोग्लोबिन चार ऑक्सीजन को अटैच करता है। अब हीमोग्लोबिन की स्ट्रक्चर जो है उसको यहाँ पर बहुत ज़्यादा डिटेल में डिस्कस नहीं कर रहा हूँ बच्चों, लेकिन हीमोग्लोबिन जो है उसकी स्ट्रक्चर की जब हम बात करते हैं तो इसके दो फॉर्म होते हैं। शॉर्ट में देख लेते हैं बच्चों, हीमोग्लोबिन जो होता है उसकी स्ट्रक्चर की जब हम बात करें तो दो फॉर्म होता है, एक होता है टी फॉर्म, टॉट फॉर्म और इसे हम टेंस फॉर्म भी बोलते हैं, और आर फॉर्म जिसे हम रिलैक्स फॉर्म भी बोलते हैं। अब क्या होता है बच्चों, यहाँ पर यदि हम हीमोग्लोबिन की बात करें तो हीमोग्लोबिन के अंदर जब फर्स्ट ऑक्सीजन अटैच होता है तो वो काफ़ी डिफिकल्टी के साथ में होता है। सेकंड फिर साइट ऑटोमेटिकली रिलैक्स हो जाती है, ओपन हो जाती है, सेकंड इजीली, थर्ड, फोर्थ, इस तरीके से एक हीमोग्लोबिन जो है वो फोर ऑक्सीजन जो है उसको लेकर के आता है। और कहाँ पर ये आ रहा है, लंग से ये ब्लड के थ्रू पहुँच गया कहाँ पर, सपोज टिश्यू में पहुँच गया। अब टिश्यू लेवल पे क्या हो रहा है, ये आरबीसी के अंदर था बच्चों। अब टिश्यू लेवल पे क्या होता है ध्यान देना। सपोज कि हम बात करते हैं, ये है हमारा टिश्यू, इस टिश्यू के अंदर क्या हुआ, इस टिश्यू के अंदर रेस्पिरेशन वाली प्रोसेस चली, सेलुलर रेस्पिरेशन। और ये सेलुलर रेस्पिरेशन की प्रोसेस में क्या हुआ बच्चों, यहाँ पर CO2 evolve हुआ। CO2 evolve होने की वजह से यहाँ पर CO2 का अमाउंट क्या होगा, ज़्यादा हो जाएगा। यदि मैं पार्शियल प्रेशर की बात करूँ तो टिश्यू के अंदर जो पार्शियल प्रेशर होगा PCO2 होगा, वो कितना होगा, अराउंड 45 mmHg होगा, होगा कि नहीं। यानी टिश्यू में CO2 का पार्शियल प्रेशर जो है वो कितना है, 45 mm ऑफ Hg है। जो ब्लड, जो ब्लड यहाँ पर ऑक्सीजन लेकर के आ रहा है, इस ब्लड के अंदर क्या होगा बच्चों, इस ब्लड के अंदर ऑक्सीजन, CO2 का पार्शियल प्रेशर ज़्यादा है, ऑक्सीजन का कम है। यहाँ पर ऑक्सीजन का पार्शियल प्रेशर ज़्यादा होगा और CO2 का पार्शियल प्रेशर जो है वो रिलेटिवली कम होगा। कितना होगा, यहाँ पर होगा PCO2, ये जो ब्लड है इसके अंदर PCO2 की यदि मैं बात करूँ तो कितना होगा, 40 mm ऑफ Hg। यहाँ पर CO2 ज़्यादा है, यहाँ पर कम है, तो CO2 क्या होगा, डिफ्यूज होकर के कहाँ पर आ जाएगा, पहले यहाँ से टिश्यू फ्लूइड में, टिश्यू फ्लूइड से ब्लड में CO2 का ट्रांसफर होगा। अब बच्चों अब ध्यान देना, ये तो हमने सिंपल सी बात की कि CO2 क्यों आ रहा है ब्लड के अंदर। अब ध्यान देना यहाँ पर क्या हो रहा है बच्चों, यहाँ पर ब्लड के अंदर क्या है, आरबीसी। सपोज ये मैंने बनाया, क्या है, आरबीसी। CO2 के ट्रांसपोर्ट की यदि हम बात करें तो CO2 का ट्रांसपोर्ट डिफरेंट वे में होता है, या तो डिसॉल्व फॉर्म में फाइव टू सेवन परसेंट जो है वो डिसॉल्व फॉर्म में हो सकता है, या फिर यदि हम बात करें अराउंड 25% कार्ब अमीनो हीमोग्लोबिन की फॉर्म में, यानी, यानी ये CO2 जो है वो डिफरेंट फॉर्म में ट्रांसपोर्ट हो रहा है। कितना, 25 या 23 टू 25% जो है वो कैसे जा रहा है, देखो एच एच बी हीमोग्लोबिन है सपोज, या इसके एक एन एच टू ग्रुप है, इसके साथ में जब CO2 react करेगा तो ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा N H C O O H, N H C O H. अब यहाँ पर N H C O O H जो है बच्चों वो कन्वर्ट हो जाता है किसके अंदर, N H C O O minus और एच प्लस के अंदर।
यानी क्या हुआ, ये जो हीमोग्लोबिन है बच्चों, यदि मैं आपको बताऊं यहाँ पर, सपोज ये तो मैंने स्टार्टिंग में लंग में था वो बताया, सपोज यदि मैं आपको ऐसे बताऊं कि ये हीमोग्लोबिन था, तो अब क्या हुआ, इस हीमोग्लोबिन में एक जो NH2 group था, इस NH2 group की जगह पे अब यहाँ पर क्या जुड़ गया है, यहाँ पर जुड़ गया है COO minus और रिलीज हो गया है H plus. कुछ ऐसी कंडीशन हो गई। ये जो दिख रहा है आपको ये फॉर्मूले की फॉर्म में, ये डायग्राम की फॉर्म में। अब क्या होगा, अब यदि ये इस तरीके से कन्वर्ट हो गया है तो ये CO2 के जुड़ने की वजह से, CO2 के जुड़ने की वजह से हीमोग्लोबिन में कुछ इस टाइप का चेंज होता है कि ये आर फॉर्म से, रिलैक्स फॉर्म से कन्वर्ट हो जाता है किसके अंदर, टेंस फॉर्म में, टेंस फॉर्म में। और टेंस फॉर्म में कन्वर्ट होने की वजह से क्या होता है, ऑक्सीजन जो होती है वो रिलीज हो जाती है। यानी यहां पर क्या हो बच्चों, कार्ब हीमोग्लोबिन बनना, CO2 का अटैच होना, कार्ब हीमोग्लोबिन का बनना इंड्यूस कर रहा है कि हीमोग्लोबिन के अंदर कन्फर्मेशनल चेंजेस, और उस कन्फर्मेशनल चेंजेस की वजह से इस हीमोग्लोबिन में से ऑक्सीजन जो है वो रिलीज हो जाएगी और कहां पर आ जाएगी, टिश्यू में आ जाएगी। नंबर वन। नंबर टू, यहां पर क्या होगा बच्चों, ये जो H plus है, ये जो H plus release हो रहा है, एक तो CO2 के ऐड होने की वजह से चेंज हुआ, दूसरा H plus जो होता है वो भी क्या करता है, ये N terminus of alpha chain और C terminus of beta chain, haemoglobin के अंदर अल्फा, अ, सब यूनिट या बीटा सब यूनिट जो है उसके ऊपर ये H plus जब अटैच होता है तो उसकी वजह से भी क्या होता है बच्चों, कन्फर्मेशनल चेंज होता है। कुछ ऐसे चेंज होते हैं कि ये हीमोग्लोबिन जो है वो किस में कन्वर्ट हो जाता है, अगेन ये टेंस फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है। आई बात समझ में? यानी आपको क्या पता चल रहा है कि हीमो CO2 ज़्यादा होने की वजह से क्या हुआ, CO2 ज़्यादा होने की वजह से, अ, कार्बामिनो हीमोग्लोबिन बना और उसकी वजह से क्या हुआ, ये टेंस फॉर्म में आ गया। टेंस और रिलैक्स फॉर्म क्या होता है बच्चों, टेंस फॉर्म एक ऐसा फॉर्म है जिसके अंदर ज-, ये स्क्वीज टाइप का है, इसका, अ, ऑक्सीजन जो है वो इजीली बाइंड नहीं कर पाता, रिलीज हो जाता है। रिलैक्स फॉर्म ऐसा फॉर्म है जिसके अंदर बाइंडिंग साइड बहुत ओपन होती है और ऑक्सीजन जो है बहुत ही इजीली इसके ऊपर अटैच हो जाता है। तो रिलैक्स फॉर्म में रहेगा तो ज़्यादा से ज़्यादा ऑक्सीजन को अटैच कर पाएगा, टेंस फॉर्म में रहेगा तो ऑक्सीजन को इजीली अटैच नहीं करेगा या उसे रिलीज करेगा। तो यहाँ पर हम क्या देख रहे हैं बच्चों, यहाँ पर हम देख रहे हैं CO2 के जुड़ने की वजह से कार्बामिनो हीमोग्लोबिन बन रहा है उसकी वजह से, या फिर जो H plus या एसिडिटी है H plus के अटैच होने की वजह से हीमोग्लोबिन के अंदर चेंज होता है और हीमोग्लोबिन के अंदर ये जो कन्फर्मेशनल चेंज होता है इसकी वजह से ऑक्सीजन बाहर निकलता है। थर्ड चेंज, थर्ड थिंग, यानी तीन चीज़ें बता दी मैंने आपको। एक बताया मैंने यहाँ पर, अ, CO2 का ऐड होना, दूसरा H plus का रिलीज होना, ठीक है। थर्ड थिंग, ये जो CO2 आया बच्चों, इसके अंदर 25% CO2 इस CO2 तो इस फॉर्म में ट्रांसपो-, ट्रांसपोर्ट हो रहा है और लगभग 70% जो है वो कैसे ट्रांसफर होता है, वो CO2 water से रिएक्ट करता है, क्या बनाता है, H2CO3। H2CO3 जो है वो ब्रेक हो जाता है किसके अंदर, H plus में और HCO3 minus के अंदर। HCO3 minus जो है वो किसके साथ में एक्सचेंज होता है, Cl minus के साथ में। इसको आप क्लोराइड शिफ्ट जो है वो बोलते हो, क्लोराइड शिफ्ट आपने पढ़ा था। तो बच्चों यहाँ पर जब ये, अ, कार्बोनिक एनहाइड्रेज एंजाइम की हेल्प से H2O और CO2 react करके बाइकार्बोनिक, अ, कार्बन एसिड बना रहे हैं और इसकी वजह से H plus release हो रहा है, तो ये H plus का अमाउंट बढ़ना भी क्या करेगा, बिल्कुल यही काम करेगा, N terminus of alpha chain या, अ, C terminus of beta chain जो है उसके ऊपर जाके अटैच हो जाएगा, कंफर्मेशनल चेंजेस करवा देगा, जिसकी वजह से क्या होगा, जिसकी वजह से हीमोग्लोबिन जो है वो किस फॉर्म में आ जाएगा, वो टेंस फॉर्म में आ जाएगा और टेंस फॉर्म में आने की वजह से क्या होगा, ऑक्सीजन को इजीली रिलीज कर देगा। इसका मतलब कंक्लूजन क्या हुआ बच्चों, कंक्लूजन ये हुआ कि टिश्यू लेवल पे CO2 का अमाउंट ज़्यादा होने की वजह से या H plus का अमाउंट ज़्यादा होने की वजह से क्या होता है, ऑक्सी हीमोग्लोबिन डिसोसिएशन कर्व जो है वो क्या हो जाएगा कि सेम पार्शियल प्रेशर पे सपोज ग्राफ ऐसा था, सिग्मोइड इस टाइप का ग्राफ था, तो यदि H plus का अमाउंट ज़्यादा हो, CO2 partial pressure में चेंज अभी भी उतना ही मान रहे हैं, उसको चेंज नहीं मान रहे, CO2 के पार्शियल प्रेशर में डिफरेंस उतना ही है, फिर भी यदि H plus ज़्यादा, H plus ज़्यादा है या CO2 ज़्यादा है या एसिडिटी ज़्यादा है, तो उस केस में क्या हो जाएगा बच्चों, सेम ही पार्शियल प्रेशर पे यदि पहले सपोज 50, अ, ऑक्सीहीमोग्लोबिन थे, तो अब क्या हो जाएगा, अब उतने ही पार्शियल प्रेशर पे नंबर ऑफ ऑक्सीहीमोग्लोबिन कम हो जाएगा, डिसोसिएशन ज़्यादा हो जाएगा, यानी कर्व किधर शिफ्ट हो जाएगा बच्चों, कर्व शिफ्ट हो जाएगा राइट में, कुछ इस तरीके से। तो हाई CO2 की वजह से या हाई H plus की वजह से या एसिडिटी ज़्यादा हो गई इनकी वजह से, H plus की वजह से, तो कर्व जो है वो राइट में शिफ्ट होता है। ये आपने पढ़ा भी होगा, अ, जब भी आपने ऑक्सीहीमोग्लोबिन डिसोसिएशन कर्व पढ़ा होगा बच्चों उस टाइम पे। और ये परसेंटेज ऑक्सीजन सैचुरेशन और ऑक्सीहीमोग्लोबिन, तो बच्चों कर्व जो है वो राइट में शिफ्ट होता है, तो यहाँ पर हाई CO2 और H plus की वजह से ऑक्सीहीमोग्लोबिन का डिसोसिएशन हो जाना, उस इफेक्ट को ही हम क्या कहते हैं, बोर इफेक्ट बोलते हैं। क्लियर है बात बच्चों? तो ये तो हमने समझा बोर इफेक्ट। ठीक है बच्चों, कई बार स्टूडेंट्स जो हैं उनको बोर इफेक्ट और हेल्डेन इफेक्ट जो है उनमें कंफ्यूजन होता है। तो बच्चों हेल्डेन इफेक्ट इसका कॉम्प्लीमेंट्री प्रोसेस है। ऐसा समझ लो कि जैसे यहाँ पर CO2 का पार्शियल प्रेशर ज़्यादा था, इस वजह से क्या हुआ, ऑक्सीजन यहाँ पर अनलोड हुई। बिल्कुल ऐसे ही जब ये ब्लड CO2 को लेकर के कहाँ पर पहुंचेगा, लंग्स में पहुंचेगा, तो लंग्स के अंदर ऑक्सीजन का लेवल ज़्यादा होने की वजह से क्या होगा, CO2 unload होगा, उसे हम हेल्डेन इफेक्ट बोलेंगे। बच्चों हेल्डेन इफेक्ट जो है उसकी बात करेंगे हम नेक्स्ट लेक्चर्स में, और बोर कंसेप्ट जो है वो आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। बहुत सिंपली यदि हम बात करें एक लाइन में तो क्या होगा, टिश्यू के अंदर, टिश्यू फ्लूइड में या टिश्यू के अंदर CO2 का अमाउंट ज़्यादा होने की वजह से ऑक्सी हीमोग्लोबिन से ऑक्सीजन का डिसोशिएट होकर के टिश्यू में चले जाना, उसे ही हम बोर इफेक्ट बोलते हैं। आखिर बोर इफेक्ट क्यों हुआ? क्योंकि वहाँ पर CO2 का अमाउंट ज़्यादा है, H plus का अमाउंट ज़्यादा है, और उन्होंने क्यों ऑक्सीजन रिलीज करवाई? क्योंकि ये CO2 और H plus जब हीमोग्लोबिन से बाइंड करते हैं तो उसके अंदर कन्फर्मेशनल चेंजेस इंड्यूस करते हैं, वो उसे आर फॉर्म से टी फॉर्म में कन्वर्ट कर देते हैं, जिसकी वजह से ऑक्सीजन अनलोड होता है, ऑक्सीजन की कैरिंग कैपेसिटी या एसोसिएशन जो है वो कम हो जाता है। ठीक है बच्चों, तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, पढ़ते रहिए अच्छे से, बाय बाय।